छात्राओं, आज हम अपने BA part सेकंड के पहले पेपर मध्यकालीन भारत के इतिहास के अंतर्गत पानीपत के प्रथम युद्ध के के अंतर्गत बाबर ने जिस प्रकार से विजय हासिल की और उसके पश्चात बाबर ने किस प्रकार दिल्ली और आगरा पर अपना अधिकार स्थापित किया और किस तरह से मुगल वंश की नींव डाली, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। बाबर अपने बाबरनामा जो उसकी आत्मकथा है उसमें लिखा था कि सवेरे सूर्य निकलने के बाद नौ दस बजे के आसपास युद्ध आरंभ हुआ। दोपहर में दोनों सेनाओं के बीच भयंकर युद्ध हुआ और दोपहर के बाद शत्रु कमज़ोर पड़ने लगा और उसके बाद उसके भीषण आक्रमण के बाद वह शत्रु परास्त हो गया। उसकी पराजय को देखकर हमारे शुभचिंतक बहुत प्रसिद्ध प्रसन्न हुए। सुल्तान इब्राहिम को पराजित करना एक कठिन कार्य था और ईश्वर ने इसे मेरे लिए सरल बना दिया। पानीपत के का जो युद्ध है, उसकी विजय बाबर के लिए एक निर्णायक कार्य थी, जिसका कि उसके द्वारा भरपूर लाभ उठाया गया। उसने उसी दिन हुमायूं को छह बड़े सरदारों, ख्वाजा कला, मोहम्मदी, शाह मंसूर बरलास, यूनुस अली, अब्दुल्लाह तथा वली खनिज के साथ आगरा और मेहंदी ख्वाजा को चार बड़े सामंतों, मोहम्मद, सुल्तान मिर्ज़ा, आदिल सुल्तान सुल्तान जुनैद बरलास और कुतलुक कदम के साथ दिल्ली पर अधिकार करने और राजकोष की सुरक्षा के लिए भेज दिया। उसके बाद वो स्वयं भी दिल्ली पहुँच गया और यमुना के तट पर अपना पड़ाव डाल दिया। वहाँ पहुंचकर बाबर ने सूफी संत निज़ामुद्दीन औलिया और ख्वाजा कुतुबुद्दीन की मज़ार पर की परिक्रमा की, वहाँ पर सजदा अदा किया और उसके पश्चात दिल्ली के भूतपूर्व सुल्तानों गयासुद्दीन बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, बहलोल लोदी और सिकंदर लोदी के मकबरों को भी देखा। दिल्ली में उसने वली किजील को अपना शिकदार और दोस्त बेग को दीवान नियुक्त किया और खजानों पर मोहर लगाकर उन्हें सौंप दी और 27 अप्रैल 1526 को दिल्ली में बाबर ने अपने नाम का खुतबा पढ़ाया। इस विजय के साथ ही बाबर ने पंजाब के साथ साथ दिल्ली और आगरा पर भी अधिकार कर लिया। यहाँ दिल्ली में के सुल्तान की पराजय का तात्पर्य यह नहीं था कि दिल्ली सल्तनत उसके अधिकार में आ गई, क्योंकि दिल्ली सल्तनत में अनेक शक्तिशाली अमीर और जागीरदार दिल्ली सल्तनत के अधिकारी थे, क्योंकि दिल्ली सल्तनत कई अमीरों और जागीरदारों में विभाजित थी, जो सल्तनत की सत्ता को स्वीकार करते हुए भी स्वतंत्र थे और हमेशा ऐसे अवसरों की तलाश में रहते थे कि वो सल्तनत से स्वतंत्र हो जाएँ। तो इब्राहिम के पानीपत युद्ध के पराजय के बाद कई स्थानीय जागीरदार स्वतंत्र हो गए।
जैसे संभल में कासिम संभली, बयाना में निज़ाम खां, मेवात में हसन खां मेवाती, धौलपुर में मोहम्मद जैतून, ग्वालियर में तातर खां, सारंग खानी, रापड़ी में हुसैन खां नुहानी, इटावा में कुतुब खां और कालपी में आलम खां ने बाबर की अधीनता स्वीकार नहीं की। इसी तरीके से जो गंगा के पूर्वी किनारे पर कन्नौज का जो इलाका था, उन्होंने भी दिल्ली सल्तनत को स्वीकार नहीं कर रखा था। मथुरा में भी मरयूब ने स्वयं को स्वतंत्र घोषित कर दिया। हुमायूं ने आगरा पहुंचकर दुर्ग पर जब कब्जा करना चाहा तो ग्वालियर नरेश विक्रमादित्य और उसके परिवार वाले आगरा में थे। पहले तो उन्होंने भागने का प्रयास किया, हुमायूं ने उन्होंने उन्हें भागने नहीं दिया। उन लोगों ने हुमायूं को जवाहरात, बहुमूल्य वस्तुएँ और कोहिनूर हीरा दिया। इस तरीके से ग्वालियर नरेश के द्वारा कोहिनूर का हीरा हुमायूं को दिया गया और इसी तरह इब्राहिम लोदी का परिवार बाबर से मिला तो बाबर ने इब्राहिम मोदी, इब्राहिम लोदी की माता को सात लाख के मूल्य का एक परगना और आगरा से एक कोस पर नदी के उतार की ओर निवास स्थान दिया और बाब, बाबर स्वयं 10 मई 1526 को आगरा पहुँचा। हालाँकि इस समय बड़ी गर्मी थी, बाबर और उसके सैनिक इस गर्मी से बहुत परेशान हो गए और वे वापस काबुल लौटना चाहते थे, किंतु बाबर ने अपने योग्य नेतृत्व और अपनी शक्ति का परिचय देते हुए अपनी सेना को यहीं रहने के लिए, यानी हिंदुस्तान में रहने के लिए सहमत कर लिया। केवल ख्वाजा खला को उन्होंने, ख्वाजा खला ही एक ऐसा व्यक्ति था जो कि वापस काबुल लौट गया और बाबर ने उसे गजनी का सूबेदार बना दिया। अब प्रश्न ये उठता है कि इतनी बड़ी सेना के साथ इब्राहिम लोदी युद्ध लड़ा, जिसके पास खूब साधन थे, वह इसी देश का निवासी था, वह आखिरकार एक विदेशी आक्रांता जिसके पास सैन्य साधनों की कमी थी, जिसकी सेना बहुत छोटी थी, उससे वो कैसे पराजित हो गया, या ये कहिए कि बाबर ने इस युद्ध को कैसे जीत लिया। सबसे पहला कारण माना जाता है इब्राहिम लोदी की अन्यायपूर्ण नीति और उसका दुर्व्यवहार। जैसा कि हम सल्तनत के पतन के लिए भी ये बात कहते हैं कि इब्राहिम लोदी ने अपने अमीरों के साथ में, अपने सामंतों के साथ, अपने जागीरदारों के साथ इस प्रकार से कठोर नीति और अन्यायपूर्ण नीति अपनाई थी, जिसकी वजह से ज़्यादातर अमीर, जागीरदार और सामंत इब्राहिम के खिलाफ हो गए। और ऐसी स्थिति में जब बाबर ने इब्राहिम लोदी के ऊपर आक्रमण किया तो इन अमीरों ने इब्राहिम लोदी का साथ नहीं दिया।
दूसरे अर्थों में ये कह सकते हैं कि इब्राहिम के अमीरों का स्वार्थीपन और विश्वासघात। बाबर के अमीरों में, जिसमें कि हम पंजाब की दौलत खां की बात करते हैं कि उसने तो स्वयं इब्राहिम लोदी को आमंत्रित किया, तो बाबर की सेना चाहे छोटी थी और इब्राहिम लोदी की सेना चाहे बड़ी थी, लेकिन इब्राहिम लोदी के अमीर उसके साथ नहीं थे, बल्कि वे अप्रत्यक्ष रूप से बाबर के साथ थे। तो उनका जो स्वार्थीपन और विश्वासघात था, उसके कारण भी इब्राहिम लोदी को पराजित होना पड़ा और बाबर की विजय हुई। इब्राहिम की अदूरदर्शिता और कूटनीतिज्ञता। सुल्तान इब्राहिम बहुत ही अदूरदर्शी था और उसमें कूटनीतिज्ञता की कमी थी। उसने सामने वाले पक्ष की स्थिति को ना तो समझा, ना उसकी शक्ति को जानने की कोशिश की और ना ही उसने उसके विरुद्ध किसी भी प्रकार से अपने जो सामंतों सामंतों या स्थानीय शासकों का सहयोग लेने की कोशिश की। जैसे वह चाहता तो राणा सांगा से मदद ले सकता था, दौलत खां और इन सबको भी अपनी ओर मिला सकता था, किंतु वह यह सब नहीं कर पाया, जिसके परिणाम स्वरूप बाबर अपनी युद्ध नीति, कूटनीति के कारण इस युद्ध को जीतने में सफल हुआ। इब्राहिम के सैनिक अयोग्य थे, अनुभवहीन थे और अनुशासित थे। परंपरागत तरीके से ये युद्ध लड़े गए थे। जो सैनिक ना तो नियमित सैनिक थे, ना ही अनुशासन अनुशासित थे और ना ही स्वामी भक्त थे। सैनिकों में क्षेत्रीयता, जातीयता और संकीर्ण भावना और सांप्रदायिकता इतनी ज़्यादा थी कि वे तो आपस में ही संघर्ष रहते रहते थे, जबकि बाबर के सैनिक अनुभवी थे, योग्य थे, दृढ़ इच्छा शक्ति रखने वाले थे। इसके कारण उसकी सेना छोटी थी, लेकिन वह मजबूत सेना थी, एकजुट सेना थी, जिसकी वजह से उसकी विजय हुई। इब्राहिम बाबर, इब्राहिम लोदी की इस युद्ध में जो पराजय का एक मुख्य कारण माना जाता है, वह है इब्राहिम लोदी के द्वारा युद्ध में हाथियों का प्रयोग करना और बाबर के द्वारा तोपखाने का प्रयोग करना। इब्राहिम की सेना के पास में एक हज़ार हाथी थे, जबकि बाबर के पास घुड़सवार थे, जो कि हाथियों के मुकाबले में ज़्यादा फुर्तीले और तेज़ी से एक स्थान पर दूसरे स्थान पर जा सकती थी। इसके अलावा जब बाबर के तोपखाने ने और बंदूकों ने गोले और गोलियाँ बरसानी शुरू करी तो हाथी अपना संतुलन खो बैठे, उन्मत्त हो गए और उन्होंने अपने ही सैनिकों को कुचलना प्रारंभ कर दिया। बाबर के तोपखाने के ने, जिससे कि इब्राहिम परिचित ही नहीं था, उस तोपखाने ने इस युद्ध को जीतने में निर्णायक व महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। बाबर की रणनीति कुशलता, बाबर की दक्षता और सुयोग्य सैन्य संचालन ने और उसकी तुलुगमा पद्धति ने इस युद्ध को जीतने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और इस प्रकार हम ये देखते हैं कि बाबर ने इब्राहिम की कमियों के कारण और अपनी दक्षता के कारण इस युद्ध को जीतने में सफलता प्राप्त की। इस युद्ध के भारत के इतिहास पर क्या प्रभाव पड़े, क्या परिणाम रहे, इनके बारे में बात करेंगे हम अपने अगले लेक्चर में।